जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का आपके YouTube channel math class for exam में स्वागत करता हूं दोस्तों। तो दोस्तों बहुत ही शानदार विथ लाजवाब क्वेश्चन लेके आए हैं दोस्तों, उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगा। तो दोस्तों बन रहे हैं पूरा का पूरा व्यू कीजिएगा और अभी तक हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें दोस्तों। तो दोस्तों क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला धर्मचक्र परिवर्तन किस स्थान पर दिया था? तो आंसर होगा दोस्तों सारनाथ। आंसर क्या है, कुछ टॉपिक है दोस्तों कि बौद्ध परंपरा के अनुसार धर्मनाथ प्रवर्तन सूत्र सारनाथ में ज्ञान प्राप्त करने के बाद बुद्ध द्वारा दिया गया पहला उपदेश है। इस सूत्र का मुख्य विषय फोर नोबल ट्रूथ है, जो एक औपचारिक अभिव्यक्ति में बौद्ध धर्म के मूल अभिविन्यास को संदर्भित करता है, व्यक्त करता है। महाभिनिष्क्रमण का अर्थ है दोस्तों महान प्रस्थान, भगवान बुद्ध द्वारा त्यागने की घटना थी। संबोधि तथ्य श्रीलंका में स्थित स्तूप है, ठीक है। महापरिनिर्वाण का अर्थ है दोस्तों मृत्यु के बाद निर्वाण का संदर्भ हेतु संदर्भ देता है। और धर्मचक्र परिवर्तन का अर्थ है दोस्तों भगवान बुद्ध द्वारा प्रथम उद्देश्य का उपदेश। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, भोपाल में मस्जिद का नाम द क्राउन ऑफ मास्क के नाम से जाना जाता है। यह भारत में सबसे बड़ी है। जो आंसर होगा दोस्तों न ताज उल मस्जिद, ऑप्शन नंबर चार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, इलाहाबाद का पुराना नाम क्या था दोस्तों? तो आंसर होगा प्रयाग। और इसके कुछ टॉपिक है दोस्तों, इलाहाबाद के पहले प्रयाग के नाम से जाना जाता था। यह भारत में विश्व प्रसिद्ध कुंभ मेले के चार स्थलों में से एक है। इसे प्रधानमंत्री के शहर के रूप में भी जाना जाता है। उत्तर प्रदेश सरकार ने अक्टूबर 2018 को इलाहाबाद का नाम बदलकर प्रयागराज कर दिया गया। इलाहाबाद शहर तीन तरफों से गंगा यमुना नदियों से घिरा घिरा हुआ है। गंगा यमुना सरस्वती त्रिवेणी संगम का इलाहाबाद इलाहाबाद में होता है। बनारस उत्तर प्रदेश के बनारसी का पूरा नाम था और अवंतिका मालवा क्षेत्र का प्राचीन नाम था। पाटलिपुत्र बिहार में भारतीय शहर पटना का प्राचीन नाम था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हाल में खबरों खबरों में देखा गया कि एक यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल हागिया सोफिया कहाँ स्थित है? तो आंसर होगा दोस्तों तुर्की में, ऑप्शन नंबर तीन।
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, चार मीनार स्मारक कहाँ स्थित है? तो चार मीनार हैदराबाद में स्थित है दोस्तों, और हैदराबाद तेलंगाना भारत में स्थित एक स्मारक है। चार मीनार अपने चार भव्य महराबों के लिए प्रसिद्ध है, जो भारतीय इस्लामिक संस्थापना शैली में निर्मित है। इसे मूसी नदी के तट पर पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में कुली कुतुब शाह ने बनाया था। हैदराबाद, सिकंदराबाद सिकंदराबाद दोनों ही भारत में प्रसिद्ध जुड़वा शहर है। पणजी भारत के गोवा राज्य की राजधानी है। तीस मई उन्नीस सौ सतासी को गोवा भारत का पूर्ण राज्य बना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अजमेर में किस सूफी संत का दरगाह है? तो मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, इन्फिनिटी टावर दुनिया का सबसे ऊंचा टविस्टेड टावर कहाँ स्थित है? तो आंसर होगा दुबई में स्थित है दोस्तों। महत्वपूर्ण टॉपिक दोस्तों, इन्फिनिटी टावर दुनिया का सबसे ऊंचा टावर, सबसे ऊंचा ट्विस्टेड टावर दुबई संयुक्त अरब अमीरात में स्थित है। इसका उद्घाटन 10 जून 2013 को हुआ था और यह 306 मोटर 306 मीटर लंबा और 75 मीटर मंजिला गगनचुंबी इमारत है, जिसकी निर्माण केएन रियल एस्टेट निवेश एंड डेवलपमेंट द्वारा किया गया है। उद्घाटन में पहले यह कायन टावर के नाम से भी जाना जाता था। टावर 90 डिग्री के मोड़ के साथ दुनिया का सबसे ऊंची इमारत बन गया है। दुबई से पहले बुर्ज खलीफा 828 मीटर आवासीय टावर और जे डब्ल्यू यू मैरियट मैक्सिको 355 मीटर दुनिया की सबसे ऊंची होटल है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, रक्सौल हवाई अड्डा किस राज्य में स्थित है? तो आंसर होगा बिहार में। रक्सौल एयरपोर्ट यह बिहार राज्य में रक्सौल में स्थित है। यह नेपाल सीमा के करीब बिहार के पूर्वी चंपारण जिला में स्थित है। और नेक्स्ट क्वेश्चन तथ्य, अन्य तथ्य दोस्तों, पश्चिम बंगाल यह झारखंड, ओडिशा, बिहार, बांग्लादेश, असम, सिक्किम, भूटान, नेपाल के साथ सीमा साझा करता है। ममता बनर्जी बंगाल के मुख्यमंत्री हैं। कोलकाता पश्चिम बंगाल की राजधानी है। जगदीप धनखड़ पश्चिम बंगाल के वर्तमान राज्यपाल हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा, बगडौर डोगरा हवाई अड्डा, कुछ बिहार हवाई हवाई अड्डा पश्चिम बंगाल के कुछ प्रमुख हवाई अड्डा हैं। और उत्तर प्रदेश से संबंधित क्वेश्चन दोस्तों, यह अधिकतम भारतीय राज्य की एक सीमा साझा करता है। यह उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार के साथ साथ दिल्ली के साथ अपनी साझा करती है, योगा करता है।
सीमा साझा करता है। योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। आनंदीबेन पटेल उत्तर प्रदेश के राज्यपाल हैं। चौधरी चरण सिंह हवाई अड्डा, लाल बहादुर शास्त्री हवाई अड्डा और चकेरी हवाई अड्डा उत्तर प्रदेश के कुछ प्रमुख हवाई अड्डा है। एंड बिहार दोस्तों न नीतीश कुमार बिहार, यहाँ कुछ गलती है दोस्तों कि बिहार के जगह यहाँ बिहार होगा। नीतीश कुमार बिहार के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। फागू चौहान बिहार के वर्तमान राज्यपाल हैं। बिहार उत्तर में नेपाल, पश्चिम में भारतीय राज्य उत्तर प्रदेश, दक्षिण में झारखंड और पूर्व में पश्चिम बंगाल से घिरा हुआ है। और बिहार पटना बिहार की राजधानी है। Darbhanga airport, Jogbani airport, Munger airport और रक्सौल एयरपोर्ट बिहार के कुछ प्रमुख हवाई अड्डे हैं। और मध्य प्रदेश दोस्तों न भोपाल भारतीय राज्य मध्य प्रदेश की राजधानी है। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान के साथ साथ अपनी सीमा साझा करती है। शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। एंड मंगू भाई छगन भाई पटेल मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं। राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, राजमाता विजया राजे सिंधिया हवाई अड्डा एवं दतिया हवाई अड्डा और देवी अहिल्याबाई होलकर हवाई अड्डा मध्य प्रदेश के कुछ प्रमुख हवाई अड्डे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, इंदिरा गांधी हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो आंसर होगा दो, दोस्तों दिल्ली में, नई दिल्ली में। और प्रमुख हवाई अड्डा के नाम मुंबई में छत्रपति शिवाजी हवाई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, कोलकाता में नेताजी सुभाष चंद्र हवाई अड्डा, चेन्नई में चेन्नई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा और नई दिल्ली में इंदिरा गांधी हवाई अड्डा हैं। और भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ए ए आई यह एक वैधानिक प्राधिकरण है। इसकी स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंसठ को हुई थी। यह नागरिक उड्डयन मंत्रालय भारत सरकार के अधीन काम करती है। यह भारत में नागरिक उड्डयन अवसंरचना के निर्माण और उन्नयन, रखरखाव के और प्रबंधन के जिम्मेदार हैं। इसके मुख्यालय नई दिल्ली और अध्यक्ष अरविंद्र सिंह हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, औरंगजेब की पत्नी मकबरा बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो आंसर होगा दोस्तों औरंगाबाद में। औरंगाबाद में औरंगजेब छठे मुगल सम्राट थे और सोलह सौ पचहत्तर ईस्वी में नौवीं सिख गुरु तेज बहादुर को मारा, मार दिया। उस उसने सोलह सौ उनसत्तर में से जजिया को पुनः पृष्ठ योजित कर दिया। औरंगजेब शाहजहां का पुत्र था। औरंगजेब की पत्नी का मकबरा बीबी का मकबरा महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, गुजरात में स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की लंबाई कितनी है? तो एक सौ बिरासी मीटर है। कुछ तट दोस्तों, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी भारत भारत के गुजरात में स्थित है। यह दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है जिसकी ऊंचाई एक सौ बिरासी फीट मीटर और पाँच सौ संतानवे फीट है। यह सरदार सरोवर बांध के सामने नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। यह संयुक्त राज्य अमेरिका के में स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी के आकार के दुगना है और चीन के स्प्रिंग टेम्पल बुद्ध में चार चालीस प्रतिशत अधिक लंबा है। यह सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा भारत के पहले उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, भारत में शोध संस्था मैत्री कहाँ अवस्थित है? तो आंसर होगा दोस्तों ना अंटार्कटिका में। मैत्री शोध संस्था यह भारत का दूसरी अनुसंधान संस्था मैत्री अंटार्कटिका में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, झरिया झारखंड के लिए प्रसिद्ध है तो कोयले खानों के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों। झरिया कोयला खानों के लिए प्रसिद्ध है। यह भारत में सबसे अमीर कोल माइंस में से एक है, जो अच्छी गुणवत्ता वाली कोकिंग कोल का सबसे अच्छा भंडार है। अपने समृद्ध कोयला भंडार और उद्योग के लिए जाना जाने वाला झारखंड का धनबाद भारत का दूसरा सबसे प्रदूषित शहर है। झारखंड में झरिया भारत का सबसे प्रदूषित शहर है। और तांबे की खाने सिंहभूम में, खेल का मैदान मेरठ में और सोने की खाने हड्डी जगह का नाम है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट है, किस शहर को पूर्व के रोम के नाम से जाना जाता है? तो मंगलोर को पूर्व के रोम के नाम से जाना जाता है। तो मंगलोर के बारे में कुछ तथ्य दोस्तों, मंगलोर अरब सागर और पश्चिम घाट से घिरा हुआ है। ऐतिहासिक वास्तुकला के लिए प्रसिद्ध है। मंगलोर को पूर्व का रोम के रूप से जाना जाता है। शहर का नाम हिंदू देवी मंगल देवी के नाम पर रखा गया है। मंगलोर भारतीय राज्य कर्नाटक का बंदरगाह शहर है। And next question next topic दोस्तों, उदयपुर की स्थापना पंद्रह सौ तिरपन में महाराज महाराणा उदय सिंह द्वितीय ने मेवाड़ की राजधानी के रूप में की थी। उदयपुर अपनी सुरमय झीलों के नाम से जाना जाता है। इसे झीलों का शहर कहा जाता है। झीलों का शहर उदयपुर। उदयपुर को दुनिया का सबसे रोमांटिक शहरों में से एक जाना जाता है। अक्सर इसे पूर्व का वेनिस कहा जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों जयपुर। जयपुर राजस्थान के प्रसिद्ध शहर और इसकी राजधानी है। इसकी स्थापना 18 नवंबर 1727 को अंबर के शासक महाराजा सवाई जय सिंह द्वितीय ने की थी, जिनके नाम पर यह शहर का नाम जयपुर रखा गया। रंग के आकार जयपुर को भारत के गुलाबी शहर के नाम से जाना जाता है।
एंड नागपुर। नागपुर शहर महाराष्ट्र राज्य की शीतकालीन राजधानी है। संतरे के पैदावार के लिए नागपुर पूरे देश में प्रसिद्ध है। इसे आमतौर पर भारत का नारंगी शहर कहा जाता है। नागपुर शहर की स्थापना गोंड जनजाति के राजकुमार भक्त बुलंद ने 18वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में की थी। तो दोस्तों अभी तक जितना क्वेश्चन लाए SELECTED QUESTION और बेस्ट ऑफ बेस्ट क्वेश्चन दोस्तों, तो टॉपिक था दोस्तों ना फेमस प्लेस, ठीक है, प्रसिद्ध जगह के बारे में, और इससे क्वेश्चन पूछा ही जाता दोस्तों, और इसी तरह का वीडियो लाते रहेंगे। तो दोस्तों अभी तक हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। और दोस्तों आज के इतना ही, जय हिंद, जय भारत।
जाओ।